जेपीएससी का जो एग्जाम हुआ पीटी का, उसका पेपर लीक होने की संभावना बहुत कोई ने जताया। क्या कुछ आया है खबरें में, चलिए हम लोग आज जानते हैं। आज के पेपर में यानी प्रभात खबर में दिया हुआ है, जेपीएससी पीटी परीक्षार्थियों ने पेपर लीक का लगाया आरोप। बच्चों ने दोस्तों पेपर लीक का आरोप लगाया, जिलों ने किसी तरह की गड़बड़ी से किया इनकार। और जिलों का कहना है कि किसी प्रकार से यहाँ पर गड़बड़ी नहीं हुआ है, पेपर लीक नहीं हुआ है। विद्यार्थियों का आरोप क्या है, चतरा, धनबाद व जामताड़ा में परीक्षा कक्ष से बाहर ही खुल गए थे प्रश्न पत्र के पैकेट। ये विद्यार्थियों का आरोप है, चतरा, धनबाद व जामताड़ा में परीक्षा कक्ष से बाहर की बाहर ही खुल गए थे प्रश्न पत्र का पैकेट, लेकिन जिलों ने किसी प्रकार की गड़बड़ी का गड़बड़ी से किया इनकार। ठीक है, हम लोग पूरा विस्तार से देखते हैं कि आखिर क्या कुछ कहा गया है पेपर में। देखिए, रांची, चतरा, जामताड़ा ग्यारहवीं झारखंड सिविल सर्विस की पीटी परीक्षा रविवार को तीन सौ चौंतीस केंद्र पर हुई। परीक्षा में शामिल होने के लिए थ्री पॉइंट पचास लाख यानी साढ़े तीन लाख विद्यार्थियों ने आवेदन दिया दिया था। परीक्षा दो पाली में हुई। इस दौरान परीक्षा में गड़बड़ी, प्रश्न पत्र के पैकेट का सील परीक्षा कक्ष से बाहर खुले खुलने, प्रश्न पत्र लीक होने का आरोप विद्यार्थियों ने लगाया। चतरा, धनबाद व जामताड़ा में परीक्षार्थियों ने इसे लेकर हंगामा भी किया। विद्यार्थियों का कहना था कि प्रश्न पत्र का पैकेट परीक्षा कक्ष में दो विद्यार्थियों के सामने खोला जाना था, तो जो विद्यार्थियों के सामने खोला जाना था तो फिर पैकेट पहले कैसे खुल गया। विद्यार्थियों का हंगामा को देखते हुए दोनों जिलों में जिला प्रशासन द्वारा इसकी जांच भी की गई। जिलों ने विद्यार्थियों के आरोप को खारिज कर दिया, यानी नहीं माना। ठीक है, यहाँ फिगर के जो कुछ तस्वीर दिया हुआ है उसके ऊपर में लिखा हुआ है, विद्यार्थियों ने कहा प्रावधान के अनुरूप दो परीक्षार्थियों के सामने खुलना था, जो मतलब यहाँ दो दो बार बार लिखा गया है, जो जो परीक्षार्थियों के सामने खुलना था पैकेट। जामताड़ा में एक सेंटर में परीक्षा कक्ष से बाहर बैठकर परीक्षा देने का वीडियो वायरल हो रहा था। आप लोग देखे होंगे, वीडियो वायरल हो रहा था कि बाहर में परीक्षा बच्चा बैठ के लिख रहा है, लेकिन यह पूरी तरह से पुष्टि नहीं किया गया, कुछ जेपीएससी का ही वीडियो है। ठीक है, इस तरह कहना है, आप लोग पेपर पढ़िएगा तो अच्छा सबको पता चल जाएगा। पुटकी हाई स्कूल के बाहर पेपर लीक होने का आरोप लगाते जेपीएससी के विद्यार्थी ने बहुत जगह आरोप लगा रहा है कि पेपर लीक हुआ है, पेपर लीक हुआ है। देखिए यहाँ क्या है, चतरा में उपेंद्र नाथ वर्मा इंटर कॉलेज में हंगामा, जामताड़ा हंगामा के बाद आधा घंटे बाद शुरू हुआ था परीक्षा वहाँ पर। आगे क्या लिख रहा है, बरा, बरामदे में एक बरामदे में एक साथ बैठकर परीक्षा देने का वीडियो वायरल, एसआईटी करेगी जांच। ठीक है, आप लोग देख रहे हैं ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा यूट्यूब में वायरल हो रहा था। ठीक है, जामताड़ा में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भारी कुव्यवस्था के बीच परीक्षा संचालन का वीडियो वायरल हुआ। वीडियो में दिखाया जा रहा है कि किसी परीक्षा केंद्र पर विद्यार्थियों प्रश्न पत्र विद्यार्थी प्रश्न पत्र लेकर जहां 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 तहां बैठे हैं और मोबाइल के माध्यम से उसका जवाब तलाश कर कर लिख रहे हैं। ठीक है, हालांकि इस वायरल वीडियो की पुष्टि आधिकारिक रूप से नहीं हो पाई है। इन्होंने साफ साफ कर दिया कि अभी तक इसका कुछ पुष्टि नहीं हो पाया। इस मामले में जिले के उपायुक्त मुकुंद सहाय ने कहा कि मिहिजाम के जेजेएस डिग्री कॉलेज में परीक्षा को लेकर वीडियो वायरल हुआ हुआ है। इसकी जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया है। अविलंब जांच कर प्रतिवेदन की मांग की गई है। ठीक है, यानी दोस्तों को कुछ दिन बाद पता चलेगा कि आखिर इसमें रियलिटी क्या है।
देखिए क्या बोले जेपी बोली जेपीएससी अध्यक्ष, जेपीएससी अध्यक्ष ने क्या बोली, सभी जिलों में मांगी गई है विस्तृत रिपोर्ट, ठीक है। जो जेपीएससी का अध्यक्ष है वो सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। इसने क्या कुछ कहा, झारखंड लोक सेवा आयोग की अध्यक्षता डॉक्टर मेरी नीलिमा केरकेट्टा ने कहा है कि सोशल मीडिया से चतरा, धनबाद व कोडरमा में प्रश्न पत्र लीक होने का मामला सामने आया है। उन्होंने सम, उन्होंने संबंधित उपायुक्त से जानकारी हासिल की, जिसमें उपायुक्त ने जांच कर स्पष्ट किया कि प्रश्न पत्र लीक का कोई मामला नहीं है। साफ साफ बोल दिया कोई मामला नहीं है। नियमानुसार वीडियोग्राफी के साथ परीक्षा शुरू होने के समय ही प्रश्न पत्र के पैकेट खोले गए हैं। जहां तक जामताड़ा में ओएमआर शीट, ओएमआर शीट बाहर लेकर जाकर ले जाकर परीक्षा देने का वीडियो वायरल हुआ है, उस मामले में भी वहां के डीसी व एसपी से रिपोर्ट मांगी गई है। प्रथम दृष्टया वीडियो में वीडियो के आधार पर जांच में ऐसा कोई सेंटर नहीं मिला है। इसके बाद इसके बावजूद जांच के लिए उपायुक्त व एसपी द्वारा एसआईटी गठित की गई है। इसके अलावा अन्य जिलों से भी बात, बात कर स्थिति की जानकारी ली जा रही है। इस प्रकार से, से कहना है किसका, जेपीएससी अध्यक्ष का, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं जो आयुक्त है यानी जो जिला अध्यक्ष है यानी जो भी जितने भी जिले हैं सभी जिला साफ साफ अभी फिलहाल इनकार कर दे रहा है, ठीक है, कि प्रश्न पत्र लीक नहीं हुआ है। इन लोगों का कहना है कि जब तक पूरी तरह से पुष्टि नहीं होती है तब तक कहना मुश्किल है प्रश्न पत्र लीक हुआ है या नहीं लीक हुआ है। दोस्तों आप लोग कमेंट में बताइएगा आप लोग का क्या कहना है, आप लोग क्या राय है, आप लोग को लगता है प्रश्न पत्र लीक हुआ है, लीक हुआ है या नहीं लीक हुआ है, आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है। बहुत सारा वीडियो यूट्यूब में वायरल भी हो रहा है कि यहाँ पर प्रश्न पत्र लीक हुआ, वहाँ पर प्रश्न पत्र लीक हुआ है, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं जो भी पेपर में आज आया है न्यूज़ उसमें साफ साफ वो इनकार कर दिया जा रहा है कि ये वीडियो जो है अभी पूरी तरह से पुष्टि नहीं हुआ है, अभी इसका जाँच चल रहा है, जाँच होने के बाद ही इसका जो है रिपोर्ट सामने आ जाएगा कि प्रश्न पत्र लीक हुआ है या लीक नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप लोग क्या राय है आप लोग भी जरूर कमेंट कीजिएगा।